है गुड मॉर्णिंग गाइस कैसे आप लोग टॉपिक स्टड़ी पर आप लोग का स्वागत है आप लोग को पता होना चाहिए कि टॉपिक स्टड़ी अनकेडमी का ही एक पार्ट है तो आज के इस ब्लैक मैजिक के चाहिए अकाश आपका मैत्स मेंटर बताऊँगा कि किस तरीके से क्यूबहुत फाइंड किया जाता है विदिन 2 सेकंड यहां पर जो मैंने लिखा है 1 है और 1 का अगर मैं क्यूब रूट करूँगा या क्यूब करूँगा तो कितना आजाएगा मेरे पास 1 ही मिलेगा ठीक है अब मैं अगर 2 का क्यूब करता हूं तो 8 मिलेगा और अगर मैं 8 का क्यूब रूट करूँगा अगर मैं सपोस्थ 8 का क्यूब रूट करूँगा तो बुझे कितना फिर से मिल जाएगा 3, तो यह अगर टेबिल जिसको पता है, इकाई के अंक का खेल, अगर 5 है, कोई नमबर 4 है, तो 4 का अगर मैं क्यूब करता हूँ, तो लाश्ट में 4 मिलेगा, अगर इसका क्यूब रूट करूँगा, तो बापिस 4 मिल जाएगा, बात समझ है, तो 9 में 9 ही रहता है, और 0 में 0 रहता है, तो यहां से एक बात मुझे समझ में आ गई, बात क्या समझ में आई है, कि 2 का अगर मैं क्यूब करता हूँ, तो मिलता है, मुझे 8, क्या मिलता है, 8 मिलता है, और अगर मैं 8 का क्यूब रूट करता हूँ, बात समझ ना बहुत है अगर मैं इसका क्यूब करता हूं तो इक आई के यंग पर क्या मिलता है दो मिल जाता है तो आठ और दूसरे का फिलिप है मतलब आठ को मैं दो से दो को आठ से चेंज कर सकता हूं ऐसे तीन का क्यूब करता हूं तो साथ मिलता है और साथ का अगर मैं क्यूब करता हूं तो जीरो पर जीरो मिलता, अगर इतनी बात पता है, तो आगे की ट्रिक देखने के लिए तयार हो जाएए, जैसे मेरे पास ये एक नंबर है, 39304, और हमसे पूछा गया है कि इसका क्यूब रूट फाइंड करना है, तो देखो मुझे क्या करना है, मुझे सबसे पहले एक ही टास छोड़के, तीन डिजिट का मतलब है, यहाँ पर मैंने एक क्या लगा दिया, इसको बाइफर्केट कर दिया, दो भागों में बाट दिया, तीन नंबर इधर, तीन डिजिट इधर लिग ली और बाकी जितना भी बचेगा वो इधर इधर कंसीडर कर लेना, अब यार एक ब 39, अब 39 से छोटा परफेक्ट क्यूब, किस नंबर का होता है, 39 से छोटा परफेक्ट क्यूब होता है 27, और 27 किसका क्यूब होता है 3 का, तो 27 किसका क्यूब होता है 3 का, तो मैंने लिख दिया 3, तो मुझे पता चल गया कि यह नंबर, इसका क्यूब रूट कितना आएगा, 34 34 आ जाएगा बात समझ में आ गई एक और एक्जाम्पल देख लेते हैं जल्दी से तो पता चला 34 का क्यूब करोगे तो यह आ जाएगा ओके तो चलते हैं अब देख लेते हैं, नेच्ट क्या बोला, अब देखो मैंने वही काम किया 112 सेकला यहां से इसको ब्रेक कर दिया आगे क्या बचा उससे मुझे अभी मतलब नहीं है तो 9 मुझे कब मिले इतनी बात बता दो बहुत ध्यान से बताना है, 9 मुझे कब मिलता है, 9 तभी मिलता है, जब मैं किसी 9 वाले नंबर का cube करूँगा, तभी मुझे 9 मिलेगा, बात समझ में आ रही है, क्योंकि 9 का cube होता है, 729, तो 9 के cube में ही 9 मिलता है, तो 9 का 9 आ गया, बात समझ नहीं, अब देखो, 24 बचा मेरे से जादा हो गया, तो 3 नहीं लिख सकते, 24 से छोटा perfect cube है, 8, और 8 किस का cube होता है, 2 का, तो मैंने लिख लिया, 29, तो मुझे पता चल गया, 29 का ही cube करूँगा, तो मेरे पास ये मिलने वाला, 24389, होप सो बात समझ में आगी होगी, इसी के साथ चलता हूँ, अपने next question के और क्या है, तो trick बहुत मजा आ रहा होगा, तो चलो देख लेते हैं, यहां पर क्या कहने जा रहा है, यहां पर भी मैंने मुझे कुछ नहीं करना, मैंने तीन डिजिट से बस इसको cancel, वाइफर केट कर लिया, 2 पार्ट में डिवाइड कर दिया, अब यार ये बताओ, कि 2 कब मि जब 8 का क्यूब करता हूँ ना तो 500 बार है, मतलब 2 तम मिलेगा जब 8 आएगा, तो 2 का फिलिप है 8, अभी देखा था, तो मैंने लिख लिया 8, अब ये बचा 110, 110 से छोटा परफेक्ट क्यूब, यार ये बताओ, 4 का क्यूब कितना होता है, 64 होता है, 5 का क्यूब कितना होत करूँगा, तो मिलेगा 48, तो ये विदिन 2 सेकंड, 2 सेकंड का ही खेल है, ओके, बात समझ में आ रही है, तो इसी के साथ चलते हैं, अपने next question की और देख लेते हैं, next क्या कहना चाहरा है, तो चलो next को भी देख लेते हैं, इकाई 12 से एकड़ा, यहां से इसको 100 प्लेस से मै लेगा जब 7 रहा होगा, तो 3 से पता चला की 7 है, तो यहां पर तो 7 रहेगा ही रहेगा, बात समझ में आ रही है, की 7 रहेगा ही रहेगा, उसके बाद ये नंबर देखो, 456 से छोटा परफेक्ट क्यूब देख लेते हैं, चलो, 8 का क्यूब कितना होता है, दिमाग आने वाला है 77, it is your correct answer, बात समझ में आ रही है, 77 is your correct answer, अब चलते next देख लेते हैं, बहुत मजा आ रहोगा आज की trick में, यार ये मैं देना चाहता हूँ, आप लोगो के लिए task, क्या देना चाहता हूँ, आप लोगो के लिए task है, इसका answer बताना है comment box में, तो आशा करता ट्रिक होगी, आप लोगो को बहुत पसंद आई होगी, अगर क्यूब रूट की बात करेंगे, तो क्यूब रूट आप easily find कर सकते, किसी भी number का, तो चल ये topic study पर बने रहने के लिए thank you, enjoy करें, daily ऐसी नई trick के लिए जुड़िए topic study से, okay, thank you.